तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हम लोग के चैनल पर और मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया आ गया हूँ कक्षा बारह की रसायन विज्ञान। और उस रसायन विज्ञान में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका जो कि बहुत ही ज़्यादा पूछा गया है आपके एग्जाम में। हर साल जो है इससे एक से दो क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, तो हम आपके लिए वही वीडियो लेकर आते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि ताकि आप उसको पढ़ लें तो उससे रिलेटेड में अगर कुछ आए तो आप उसको करके अपना एक नंबर, दो नंबर या फिर तीन नंबर जो है वो अपना फिक्स कर सके, क्योंकि एक एक दो दो नंबर से ही आपका पूरा का पूरा जो है वो सिलेबस बना होता है। समझते हैं ना आप लोग। तो चलिए फिर हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे <clears throat> IUPAC नाम की, कि मतलब इसमें के दिया हुआ है कि आप इसको बताना है कि इसके IUPAC नाम लिखना है कि क्या होता है इसका IUPAC नाम, ठीक है। लेकिन उसके भी पहले हम लोग बात करते हैं कि IUPAC का फुल फॉर्म होता क्या है। बहुत जगह हम लोग पढ़ते हैं IUPAC, IUPAC, IUPAC पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसका IUPAC का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए IUPAC का फुल फॉर्म होता है वो होता है इंटरनेशनल, लिखते हैं हम यहाँ पर हिंदी में लिखते हैं इंटरनेशनल, याद कर लीजिएगा एक नंबर में क्वेश्चन आया हुआ है इंटरनेशनल, ठीक है, international union pure and applied chemistry, ठीक है। ये होता है हमारा <clears throat> IUPAC का फुल फॉर्म कि international union pure and applied chemistry, ये होता है। आपको फुल फॉर्म याद रखनी है, आपको यही होता है, इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि एक नंबर के क्वेश्चन, एक नंबर के क्वेश्चन में जो है वो आया था कि IUPAC का फुल फॉर्म बताइए, तो उसको रट लीजिए, international union pure and applied chemistry, सीधी सी बात। उसके बाद से अब हम लोग आते हैं कि ये नेमिंग कि कैसे होती है नेमिंग। तो देखिए ऐसा नहीं होता है कि आप लोग ऐसे आ, उसके लिए बहुत चीज़ें पढ़नी पड़ती है, रूट वर्ड और बहुत सारी चीज़ें, सफिक्स वगैरह हर एक चीज़। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों ने उसका पढ़ा होगा, सिर्फ हम यहाँ पर एग्जाम्पल कर रहे हैं कि IUPAC कैसे लिखते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे मतलब इतने जितने भी हैं ना बहुत ही अच्छे अच्छे हैं, क्यों क्योंकि आदमी इसी में गलत करता है। अभी मैं बताता हूँ कहाँ पे गलत करते हैं आदमी लोग, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखिए हम लोग नेमिंग करना पड़ता है ना, मतलब कि नंबरिंग करना पड़ता है। तो हम लोग नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से करेंगे या फिर इधर से करेंगे, ठीक है। तो नंबरिंग करने के लिए हमको सबसे पहले देखना पड़ता है फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप मतलब कि क्रियात्मक समूह जो है वो कौन सा है, और इसमें क्रियात्मक समूह क्या है, अल्कोहल, यानी कि OH जो है हमारा क्या है, क्रियात्मक समूह है। अब उसके बाद से देखेंगे कि ये जो OH है यानी कि ये जो फंक्शनल ग्रुप है, ये क्रियात्मक समूह है, वो किधर से काउंटिंग करने पर पहले आ रहा है, इधर से या इधर से। तो जिधर से कम नंबर पर आएगा फंक्शनल ग्रुप उधर से ही हम लोग काउंटिंग शुरू करते हैं। तो देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, इधर से भी तीन नंबर पर ही आ रहा है और इधर से भी तीन नंबर पर आ रहा है। अब तो हो गया ख़राब, है ना, कि मतलब अब अब क्या करें। तो हम लोग वो करते हैं कि जब दोनों नंबर दोनों जगह से मतलब बराबर नंबर पे आता है क्रियात्मक समूह, तो नंबरिंग उस साइड से करते हैं जिस साइड से मिथाइल ग्रुप या फिर इथाइल ग्रुप कुछ भी लगा होता है। जैसे कि इस साइड से लगा हुआ है तो नंबरिंग हम इधर से ही करेंगे, वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है। अब हम इसको, अब देखिए टू पे क्या है, मिथाइल, इधर भी मिथाइल है इधर भी मिथाइल है, तो हम अब नंबरिंग इसका कर देंगे तो हो जाएगा टू टू Di methyl two two di di methyl. देखिए टू टू क्योंकि दो दो मिथाइल है, दो नंबर पर ही दो मिथाइल है, तो इसलिए two two di methyl meth eth prop but pent, यानी कि हो जाएगा हमारा pentane, pentane three ol. Suffix क्या लगता है, ऑल लगता है, ठीक है। हमने रूट वर्ड लिख दिया और थ्री ऑल लिख दिया। देखिए two two di methyl meth eth prop but pent pentane और थ्री ऑल, सीधा सा एकदम इजी। उसके बाद से अब दूसरा देखिए, दूसरा क्या है कि अब वापस से हमें देखना है कि अब हम नंबरिंग किधर से करें। तो हमने सबसे पहले आपको बताया था कि नंबरिंग हमको उधर से ही करनी होती है जिधर से फंक्शनल ग्रुप यानी कि क्रियात्मक समूह जो है वो कम नंबर पर आता है। तो इधर से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, इधर से सातवें नंबर पर आ रहा है, लेकिन नहीं सॉरी तीन है चार, चौथे नंबर पर आ रहा है। इधर से देखिए एक दो दूसरे नंबर पर ही देखिए यहाँ पर भी है ना, यहाँ पर भी है फंक्शनल ग्रुप, यहाँ पर भी है, तो इधर से काउंटिंग करने पर दूसरे नंबर पर ही आ रहा है और चार नंबर पर भी आ रहा है, यानी कि हम काउंटिंग इधर से शुरू करते हैं। अब सबसे बड़ी चेन ढूंढेंगे कि सबसे बड़ी चेन कौन सी है, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, बात वही पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर भी दो कार्बन है, ये इथाइल है, और अगर इधर इसको हम बड़ी चेन लेंगे तो भी हमारे यही इथाइल छूटेगा, यही ग्रुप ये भी है, बस ये कि इसको बड़ा कर दिया गया, इसको एक ही साथ लिख दिया गया, ठीक है। तो इसकी नंबरिंग करेंगे तो अब इसका नाम क्या लिखेंगे, सबसे पहले मिथाइल देखने का है, मिथाइल इथाइल, तो देखिए फाइव पर क्या है, <clears throat> इथाइल ग्रुप लटका हुआ है, यानी कि उसको हमने चेन में नहीं लिया है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा फाइव एथिल, ठीक है, ये हो जाएगा फाइव एथिल। अब देखिए कितने पर है, एक में कितने नंबर है कार्बन के, तो सेवन नंबर है, तो five ethyl heptane, five ethyl heptane और टू और फोर, देखिए किसके किसके पर है फंक्शनल ग्रुप यानी क्रियात्मक समूह, टू पर है और फोर पर है, तो क्या लिखेंगे फाइव एथिल हेप्टेन टू और फोर डाई ऑल, बस खत्म। ये हो गया आपका एकदम पूरा कॉन्सेप्ट के साथ five ethyl heptane two four di ol, खत्म। उसके बाद से आते हैं तीसरे वाले पे। तीसरा वाला देखिए एकदम इजी सा है, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। देखिए C H three C H C H C H three और दोनों पे ओ एच, इधर से भी काउंटिंग करेंगे तो भी हमारा दूसरे नंबर पर ही आएगा और तो ये तीसरे पर भी आएगा, उधर से करेंगे तो भी सेम आएगा। देखिए one two three four counting same चीज़ है, तो क्या होगा मेथ एथ प्रो ब्यूट, यानी कि हो जाएगा हमारा इसका नेम क्या हो जाएगा ब्यूटेन, रूट वर्ड तो यही है, तो ब्यूटेन टू और थ्री डाई ऑल, ठीक है, ये हो गया हमारा इसका नेमिंग, IUPAC नेमिंग, ठीक है। लास्ट वाले का देखिए, ये देखिए यहाँ पर एक ओ एच ग्रुप यहाँ पर लगा हुआ है, दिख रहा होगा आपको, ये रहा एक ओ एच ग्रुप, एक ओ एच ग्रुप <coughs> इधर लगा हुआ है और एक ओ एच ग्रुप इधर लगा हुआ है, दिख रहा है आपको, शायद नीचे वाला नहीं दिख रहा होगा, पूरा अच्छे से दिख रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो एक ओ एच ग्रुप यहाँ पर, एक ओ एच ग्रुप यहाँ पर, एक ओ एच ग्रुप यहाँ पर, यानी कि तीन ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं। अब यहाँ पर देखिए मेथ एथ प्रोप है ना, तो यानी कि ये हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, रूट वर्ड क्या हो गया, प्रोपेन, फिर वन टू थ्री, क्योंकि तीनों पर ओ एच ग्रुप है, क्रियात्मक समूह तीनों पर है, तो क्या लिखेंगे वन टू थ्री, फिर लिखेंगे हम लोग यहाँ पर ट्राई ऑल, बस ख़त्म, ठीक है। तो मेन चीज़ जो दो वाला जो था वो सबसे ज़्यादा अच्छा था, ये और ये, क्योंकि इसी में लोग नाम नेमिंग करने में गलत गलत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर नंबरिंग करनी होती है, इसीलिए यहाँ पर गलती होती है ज़्यादा, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग देख लेते हैं कि थोड़ा वो, ये तो खैर हमारे एलिफेटिक थे, है ना। अब एरोमेटिक वाले देखते हैं, मतलब कि जो साइक्लिक होते हैं, यानी कि जो चक्रीय होते हैं, उनके भी नामकरण होते हैं, तो उनके नामकरण दो चार है, वो जो आपके एग्जाम में ही पूछा गया, तो उसको देखते हैं कि हम लोग क्या होता है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें जो है वो हम लोग एरोमेटिक लिए हुए हैं, मतलब कि जो एरोमेटिक कार्बन कंपाउंड होते हैं, कार्बनिक यौगिक जो होते हैं एरोमेटिक होते हैं, यानी कि जो चक्रीय होते हैं, चक्रीय में भी एरोमेटिक, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो होता है, ये स्ट्रक्चर जो होती है, यानी कि ये संरचना जो होती है, ये किसकी होती है, ये होती है हमारी फिनॉल की, ठीक है। इसको तो आप लोगों को याद करना है, ठीक है। और ये जो होता है ये हमारा होता है बेंजीन, ये क्या होता है, ये हमारा होता है बेंजीन। दोनों का फॉर्मूला आपसे पूछा गया है तो याद कर लीजिएगा, सी सिक्स एच सिक्स होता है बेंजीन का, और ये जो होता है सी सिक्स एच फाइव, और ये होता है ओ एच, ठीक है, ये होता है फिनॉल का, ठीक है। तो फिनॉल और बेंजीन का दोनों फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं हम लोग, नेमिंग सेम वही रूल रहेगा कि सबसे पहले हम सबसे कम नंबर जो है वो किसको देंगे, फंक्शनल ग्रुप को देंगे, क्रियात्मक समूह को देंगे, उसके बाद से जो है वो बाकी सब, ठीक है। तो सबसे पहला नंबर यहाँ पर किसको देंगे, फिनॉल, फिनॉल ग्रुप किस पर है, ओ एच पर ही है, तो हम यहाँ से काउंटिंग शुरू करेंगे one two three four five six. यहाँ से उल्टा मत घुमा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए वन टू पर तो कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पर टू पे मिथाइल है ना, तो इसीलिए यहाँ पर इसको लेंगे पहले, एडजस्ट करेंगे जिस पे मिथाइल इथाइल कुछ भी हो, ठीक है। तो one two three four five six है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू मेथिल, इसको हम लिख देंगे टू मेथिल, फिर क्या हो जाएगा टू मेथिल फिनॉल, बस बात खत्म, टू मेथिल फिनॉल, ये हो गया इसका, क्योंकि देखिए एक दो दो मिथाइल फिनॉल, इसका नाम अब आप लिख ही लेंगे। यहाँ से ओ एच ग्रुप है, यानी कि ये हो गया one two three four five six, यहाँ से भी काउंट नहीं करेंगे तो फोर पर ही आएगा, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा four methyl, four methyl phenol. One phenol भी लिख सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि वन पे ही है तो वो समझ जाएंगे हम लोग कि वन पे है। इसका क्या होगा, इसका देखिए यहाँ से देखिए, यहाँ से वन टू पे आ रहा है ये मिथाइल और थ्री पर आ रहा है ये मिथाइल, तो हम लोग किसको लेंगे, तो सबसे पहले जिस पर सबसे पहले आता है, मतलब जैसे कि दो नंबर पर ही आ रहा है तो इसको दूसरे वाले को सबसे पहले एडजस्ट करेंगे, यानी कि ये क्या हो जाएगा one two three four five six, ठीक है। तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा टू एंड फाइव, उसके बाद से डाई, फिर methyl, two five di methyl, फिर ये फिनॉल, बस सीधा सा खत्म हो गया, टू फाइव डाईमिथाइल फिनॉल हो गया, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा कचरा हो गया बट ठीक है, ठीक। उसके बाद से आगे आते हैं यहाँ पर लास्ट वाले पे, ये आपको क्या दिख रहा है, तो इसको हम लोग कहते हैं ईथर बोलते हैं, ठीक है, ईथर बोलते हैं। आर ओ आर, जब कभी भी ऐसी संरचना आती है बीच में एक ऑक्सीजन हो और किनारे किनारे दो ग्रुप लगे हों, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ईथर कहते हैं। एकदम ओ एच मतलब अल्कोहल का ही एकदम समझ लीजिए कि उसी का भाई है, मतलब संरचनात्मक, संरचनात्मक सूत्र जो है वो सेम होता है, बस फ़र्क ये होता है कि सॉरी मॉलिक्यूलर फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, सेम होता है, अल्कोहल का और ईथर का दोनों का सेम होता है, लेकिन संरचना जो है वो अलग-अलग होती है। जैसे कि अगर बात करते हैं, अगर हम सी टू एच फाइव और ओ एच लिखते हैं, ठीक है, C two H five O H लिखते हैं अगर, तो ये हमारा क्या होगा, एक तरह से ये अल्कोहल भी हो गया हमारा, और इसी को अगर हम ईथर बना दें तो सी एच थ्री फिर ओ और यहाँ पर सी एच थ्री, ये हमारा क्या हो गया, ईथर हो गया। ध्यान से देखिए, पाँच एक छः, छः हाइड्रोजन इसमें भी है अल्कोहल वाले में भी, और तीन और तीन छः, छः हाइड्रोजन इसमें भी है, दो कार्बन इसमें भी है, दो कार्बन इसमें भी, एक ऑक्सीजन इसमें, एक ऑक्सीजन, यानी कि अल्कोहल और ईथर की खास बात ये होती है कि उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो सेम होता है और उसकी जो संरचना होती है वो अलग-अलग हो जाती है, बस, ठीक है। ये भी चीज़ हम लोग पढ़ेंगे आगे कि क्या होता है ये, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसका नेमिंग करते हैं तो देखिए सबसे पहले हम इस छोटी चेन को भूल जाते हैं, ये छोटी चेन है ना, बड़ी चेन ये है, तो इस बड़ी चेन को, बड़ी चेन को याद रखने तो इसकी, इसकी नेमिंग करते हैं तो वन टू थ्री यही होगा ना। तो सबसे पहले हम इस साइड लिखते हैं छोटी चेन को, तो हम लिखेंगे वन मेथॉक्सी, इसे मेथॉक्सी और एथॉक्सी चलता है, ठीक है, वन मेथॉक्सी, ठीक है। उसके बाद से टू, टू फिर मिथाइल या फिर two methyl, two methyl meth prop, यानी कि क्या हो जाएगा प्रोपेन, बस टू मेथिल प्रोपेन, ये हो गया हमारा इसका ईथर का नेमिंग हो गया, ठीक है। इजी सा है, कोई दिक्कत नहीं, ये तो आपको हो जाएगा। तो और कुछ भी बचा हुआ है इसमें मुझे नहीं लगता है कि one methoxy two methyl propane, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर आप इसको याद कर लेते तो आपका तीन नंबर जो है वो कंफर्म हो जाएगा, अगर आप अच्छे से नेमिंग कर लेते हैं तो, ठीक है। ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं, बस थोड़ा सा ही है। बाकी हम लोग इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो कैसी लगी आपको ज़रूर बताना है और कमेंट में ज़रूर बताएंगे वीडियो कैसी लगी। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, thank you.